Good morning to all of you and welcome back to my online classes. I am doctor ASHOK YADAV. और बच्चों हम बात कर रहे हैं B H U B S C nursing entrance examinations में पूछे गए कुछ प्रीवियस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के विषय में। आइए बच्चों आज हम 25 क्वेश्चन लेकर आए हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं सभी कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से। करीब करीब सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में बच्चों, चाहे वो नीट हो, चाहे वो एम्स हो, चाहे वो जिपमर हो, चाहे वो बीएससी नर्सिंग हो या अदर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस हो बच्चों, सब में यही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो आइए समय ज़ाया न करते हुए हम स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चंस को और देखते हैं कि क्या है कुछ खास इसमें। ठीक बच्चों, तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है बच्चों ये क्या है, five kingdom classification of living organism was proposed by. Five kingdom system of classification किस साइंटिस्ट ने दिया बच्चों, ठीक ना। तो जैसा कि बच्चों हम, हम लोगों ने पिछले वीडियोस में डिस्कस किया है, अपने वीडियोस में भी हम डाला है बच्चों, जो हमने अपना लेक्चर्स दिया है, तो इसमें बच्चों हमने बताया है कि सबसे पहले जो क्लासिफिकेशन हुआ है, सबसे पहले two kings, kingdom system of classification, फिर three kingdom system of classification, फिर four kingdom system of classification, और अब जो हम लोग पढ़ रहे हैं बच्चों वर्तमान में वो है five kingdom system of classification. इसके आगे अभी आप फ्यूचर में पढ़ेंगे six kingdom system of classification. तो हम इसमें पूछा गया है बच्चों five kingdom system of classification किस वैज्ञानिक ने दिया। ऑप्शन में है कोपलैंड, दूसरा है डार्विन, तीसरा है व्हिटेकर और चौथा है बेंथम एंड हुकर। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों वो होगा ऑप्शन नंबर थ्री। जैसा कि इसमें ट्रिक लगा हुआ है बच्चों, ऑप्शन नंबर थ्री जो होता है बच्चों ये क्या होता है, ये सही होता है, अर्थात व्हिटेकर ने सबसे पहले five kingdom system of classification दिया है। ठीक है बच्चों, और ये कब दिए बच्चों, 1969 में। 1969 में व्हिटेकर ने on the basis of the cellular structure, body organisation, phylogenetic relationship as well as the reproductions के आधार पर बच्चों इन्होंने पूरे एनिमल किंग, सॉरी पूरे ऑर्गेनिज्म को इन्होंने फाइव किंगडम में बांट दिया। कितने बच्चों, फाइव किंगडम में इन्होंने पूरे, पूरे ऑर्गेनिज्म को कितने भागों में बांटा, फाइव किंगडम में उन्होंने डिवाइड करके रख दिया। ठीक बच्चों, और किस सन में, 1969 में। जैसा कि बच्चों आप देखिए इस फिगर के माध्यम से हम बताते हैं, आप देखिए A five kingdom classification of living organism is proposed by, कब किसने दिया बच्चों, व्हिटेकर ने कब दिया, 1969 में। और इन्होंने पूरे ऑर्गेनिज्म को पांच किंगडम में बांटा। पहला बच्चों किंगडम मोनेरा, जिसमें उन्होंने ऐसे ऑर्गेनिज्म को रखा जो यूनिसेलुलर और प्रोकैरियोटिक होते थे। कैसे बच्चों, यूनिसेलुलर और प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को जिनमें इंसिपिएंट न्यूक्लियस देखने को मिलता था, अर्थात पूर्ण डेवलप्ड न्यूक्लियस नहीं था बच्चों, अर्थात ऐसा न्यूक्लियस जिसमें न्यूक्लियर, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का अभाव था और इसमें डीएनए विदाउट हिस्टोन था बच्चों, ऐसे ऑर्गेनिज्म को किस में रखा गया, किंगडम मोनेरा में रखा गया। और किंगडम मोनेरा में जिन ऑर्गेनिज्म को उन्होंने प्लेस्ड किया, जिस ऑर्गे-, जिन ऑर्गेनिज्म को रखा बच्चों वो कौन है, blue green algae and bacteria, अर्थात बैक्टीरिया और सियानोबैक्टीरिया को बच्चों उन्होंने किस में रखा, किंगडम मोनेरा में रखा। और किंगडम मोनेरा का जो यूनिक फीचर होता है वो क्या बच्चों, वो यूनिसेलुलर एंड प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं।
दूसरा बच्चों उन्होंने किंगडम प्रोटिस्टा में कैसे ऑर्गेनिज्म को रखा, जो यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं बच्चों, कैसे यूनिसेलुलर एक कोष की लेकिन यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को उन्होंने किसमें स्थान दिया बच्चों, प्रोटिस्टा में। ठीक बच्चों, तो यूनिक, यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को उन्होंने प्रोटिस्टा में स्थान दिया, जिसमें बच्चों इसी प्रोटिस्टा में उन्होंने प्लांट को भी रखा है, यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक प्लांट भी इसमें आते हैं, यूनिकल, यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक एनिमल्स भी आते हैं और यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक फंजाई भी इसमें रखे गए हैं। तो अगर हम इस समय कहें बच्चों कि इस समय वर्तमान में डस्टबिन कौन है, तो अभी जो बच्चों हम लोगों को डस्टबिन मिलेगा ये प्रोटिस्टा ही मिलेगा, क्योंकि प्रोटिस्टा में प्लांट यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक प्लांट भी रखे गए हैं, यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक एनिमल्स भी रखे गए हैं और यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक फंजाई भी रखे गए हैं। इस प्रकार से आने वाले समय में बच्चों अगर अभी हम प्रोटिस्टा से कुछ और भी डिस्कवरी कर सकते हैं। ठीक बच्चों, तो अभी इसको हम डस्टबिन कह सकते हैं कि वर्तमान समय का डस्टबिन कौन है बच्चों, प्रोटिस्टा है। तीसरा जो किंगडम उन्होंने बनाया बच्चों ये किंगडम फंजाई था, जिसमें उन्होंने ऐसे ऑर्गेनिज्म को रखा जो प्लांट लाइक तो है, इनमें सेलवाल तो पाया जाता है बच्चों, लेकिन ये नॉन फोटोसिंथेटिक होते हैं, अर्थात इनमें ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन नहीं होता, ये अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते, अपने भोजन के लिए इनको किसी दूसरे पर डिपेंडेंट होना पड़ता है, इसलिए इसमें ये क्या है बच्चों, अर्थात प्लांट के कैरेक्टर से ये डिफर होगा, इसलिए इनको एक अलग किंगडम के रूप में स्थापित किया गया और इसको क्या कहा गया बच्चों, किंगडम फंजाई। ठीक बच्चों, तो फंजाई क्या होते हैं बच्चों, ये हेटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करते हैं, सेप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करते हैं, इनमें फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया नहीं पाई जाती, अर्थात ये नॉन फोटोसिंथेटिक प्लांट्स के रूप में होते हैं। तो इनको क्या किया गया बच्चों, किंगडम प्लांटी से अलग करके किंगडम फंजाई में रख दिया गया। अगला जो उन्होंने देखा बच्चों, चौथे किंगडम के रूप में उन्होंने प्लांटी को रखा, जो क्या कैसे होते हैं बच्चों, मल्टीसेलुलर यूकैरियोटिक फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो सूर्य के प्रकाश अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं, अर्थात ये ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करते हैं। साथ ही साथ ये कैसे होते हैं बच्चों, मल्टीसेलुलर यूकैरियोटिक होते हैं, अर्थात इनमें बहुत सारी कोशिकाएं पाई जाती हैं और साथ ही साथ इनमें वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस देखने को मिलता है। और चौथा किंगडम जो है बच्चों वो है किंगडम एनिमलिया, जो क्या होते हैं बच्चों, पूर्ण रूप से हेटरोट्रॉपिक होते हैं, अर्थात ये अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते हैं और ये भी मल्टीसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं। तो इस प्रकार से व्हिटेकर ने बच्चों 1969 में पूरे ऑर्गेनिज्म को five kingdom system of classification में डिवाइड कर दिया। ठीक बच्चों, it is very very most important. आइए बच्चों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें क्या कहा गया बच्चों, lateral root arise from, lateral root कहाँ से अराइज होता है, लेटरल रूट का विकास कहाँ से होता है। ठीक बच्चों, ऑप्शन है इपिडर्मिस, दूसरा है पेरिसाइकिल, तीसरा है कॉर्टेक्स और चौथा है कॉर्क कैम्बियम। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों ऑप्शन नंबर टू पेरिसाइकिल से। आइए बच्चों इसको हम देखें, देखते हैं फिगर के माध्यम से। जैसा कि बच्चों आप ये देख रहे हैं, ये क्या है, ये टैप रूट है, अर्थात जिसको हम मेन रूट कहते हैं। तो इस मेन रूट से जो एक एसोसिएटेड रूट निकला हुआ है बच्चों, उस एसोसिएटेड रूट को हम क्या कहते हैं बच्चों, उसको हम लेटरल रूट कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, तो टैप रूट से जो एसोसिएटेड रूट पाया जाता है इसके आसपास में उसको हम लेटरल रूट कहते हैं। और ये लेटरल रूट कहाँ से बनता है बच्चों? पेरिसाइकिल से बनता है। जैसा कि आप देख रहे हैं पेरिसाइकिल का जो पोजिशनिंग है कहाँ है बच्चों, ये जो आप इंडोडर्मिस देख रहे हैं, इंडोडर्मिस के जस्ट नीचे का जो भाग होता है बच्चों ये पेरिसाइकिल कहलाता है। ठीक बच्चों, तो इंडोडर्मिस के जस्ट नीचे का जो भाग होता है उसे हम पेरिसाइकिल कहते हैं और इसी पेरिसाइकिल से लेटरल रूट अराइज होता है। ठीक बच्चों, तो लेटरल रूट जो होता है टैप रूट का एक एसोसिएटेड पार्ट होता है जो कहाँ से अराइज होता है बच्चों? पेरिसाइकिल से अराइज होता है। पेरिसाइकिल कहाँ पाया जाता है? इंडोडर्मिस के जस्ट नीचे का जो भाग होता है बच्चों उसको हम क्या कहते हैं? पेरिसाइकिल कहते हैं। तो it is very very most important. इसमें सही ऑप्शन क्या होगा बच्चों? Option number two, lateral root कहाँ से राइज होते हैं? पेरिसाइकिल से। It is very very most important. आइए बच्चों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। Girdle shaped chloroplast is found in. Girdle shaped जो क्लोरोप्लास्ट है बच्चों वो किस ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलता है? ऑप्शन है यूलोथ्रिक्स, दूसरा है स्पायरोगायरा, तीसरा है कारा और चौथा है सिनिक्टिमा। ठीक बच्चों, साइटोनिमा। तो सही ऑप्शन इसमें जो होगा बच्चों ये होगा यूलोथ्रिक्स। जैसा कि बच्चों आप फिगर में देख रहे हैं तो जो स्पायरोगायरा होता है बच्चों, ये स्पायरा स्पायरोगायरा में आ, आ, क्या होता है बच्चों, फिलामेंटस टाइप का जो क्लोरोप्लास्ट देखने को मिलता है। लेकिन यूलोथ्रिक्स में जो होता है बच्चों, यूलोथ्रिक्स में किस प्रकार का क्लोरोप्लास्ट देखने को मिलता है? जैसा कि आप देख रहे हैं बच्चों, ये गर्डिल शिफ्ट जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो किसमें देखने को मिलता है बच्चों? वो यूलोथ्रिक्स में देखने को मिलता है। जैसा कि आप देख रहे हैं घोड़े के नाल जैसा संरचना है, क्योंकि ये बच्चों अगर देखें तो ये देखिए एक जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है ये कैसा होता है, घोड़े के नाल जैसा स्ट्रक्चर दिखाई देता है। तो इस प्रकार से जो गर्डिल शेप स्ट्रक्चर देखने को मिलता है बच्चों किसमें देखने को मिलता है? ये ये फिगर किसका है बच्चों? ये यूलोथ्रिक्स का है। तो यूलोथ्रिक्स में जो स्ट्रक्चर दिखता है क्लोरोप्लास्ट का वो कैसा होता है? गर्डिल शेप्ड। जबकि स्पायरोगायरा में कैसा पाया जाता है बच्चों? फिलामेंटस शेप्ड का क्लोरोप्लास्ट देखने को मिलता है। तो सही ऑप्शन इसमें क्या होगा बच्चों? ऑप्शन नंबर वन, यूलोथ्रिक्स में गर्डल शेप्ड क्लोरोप्लास्ट देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन आइए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 104, little leaf of brinjal disease is caused by. तो जो little leaf of brinjal disease बीमारी होती है बच्चों वो किस पैथोजेंस की वजह से होता है? ऑप्शन है बच्चों वायरस, दूसरा है फंगस, तीसरा है माइकोप्लाज्मा और तीसरा चौथा है बच्चों हैक्टीरियम। तो सही ऑप्शन जो होगा बच्चों इसमें ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा, माइकोप्लाज्मा से। किससे बच्चों? माइकोप्लाज्मा से। माइकोप्लाज्मा को प्लांट जगत का जादूगर भी कहा जाता है बच्चों। क्या कहा जाता है? प्लांट जगत का जोकर भी कहा जाता है, सॉरी जोकर कहा जाता है। क्यों बच्चों? क्योंकि ये अपना स्ट्रक्चर बदलता रहता है। ठीक बच्चों, तो माइकोप्लाज्मा से कौन सी बीमारी होती है बच्चों? Little leaf of brinjal. It is very very most important. ठीक बच्चों, आइए बच्चों अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की और देखते हैं उसमें क्या है कुछ खास। An aquatic insectivorous plant is. Aquatic insectivorous plant हम किसको कहते हैं? ऑप्शन में दिया गया है यूट्रिकुलेरिया, दूसरा है ड्रोसेरा, जिसको बच्चों हम क्या कहते हैं? दलदली पौधा भी कहते हैं। ड्रोसेरा को क्या कहा जाता है बच्चों? सनड्यू या फिर दलदली प्लांट भी कहा जाता है। आप इसको रिमार्क कर लेंगे, सनड्यू के नाम से अगर पूछा जाएगा तो भी ड्रोसेरा होता है। ठीक बच्चों, या दलदली प्लांट भी इसको कहते हैं।
तो ऑप्शन में दिया गया है यूट्रिकुलेरिया, दूसरा है ड्रोसेरा, तीसरा है हाइड्रिला और चौथा है आइकॉर्निया। तो इसमें सही ऑप्शन जो होगा बच्चों यूट्रिकुलेरिया। तो Utricularia is a type of the aquatic insectivorous, जो क्या करता है बच्चों, इंसेक्ट को खा लेता है। क्या करता है बच्चों, ये इंसेक्ट को खा लेता है। इस प्रकार से इस प्लांट को हम क्या कहते हैं, एक प्रकार का जली इंसेक्टिवोरस प्लांट होता है, जो किसको करता है, इंसेक्ट को क्या करता है बच्चों, फीडिंग, अर्थात वो खा लेता है। It is very very most important. आइए बच्चों हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर एक सौ छः। Synthesis of DNA occurs in, DNA का संश्लेषण कहाँ पाया जाता है, डीएनए का संश्लेषण कहाँ होता है। ऑप्शन दिया गया G one phase, S phase, G two phase and M phase. तो इसमें सही जो ऑप्शन होगा बच्चों यस फ़ेज़। तो यस फ़ेज़ में क्या होता है बच्चों, डीएनए का सिंथेसिस होता है। इसको हम सिंथेटिक फ़ेज़ भी कहते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं बच्चों, जी वन एस और जी टू फ़ेज़ जो होता है बच्चों ये इंटरफेज कहलाता है, जबकि आप ये देख रहे हैं तो ये माइटोटिक फ़ेज़ होता है, एम फ़ेज़ जो होता है बच्चों ये माइटोटिक फ़ेज़ होता है। ठीक है बच्चों, it is very very most important. तो जो डीएनए का संश्लेषण होता है बच्चों किस फ़ेज़ में होता है, यस फ़ेज़ में डीएनए का सिंथेसाइजेशन हमको देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन आइए बच्चों हम देखते हैं question number one zero seven. Pollination by birds is called. Very very most important बच्चों, it is very very remarkable question बच्चों, बार बार कई जगह ये पूछा गया है, लेकिन क्या है बच्चों ये बदल बदल के पूछा गया है, जैसा कि इसमें चारों ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। Pollination by birds is called, birds के द्वारा जो पॉलिनेशन होता है बच्चों उसको हम क्या कहते हैं, ऑप्शन दिया गया है चिरेप्टोफिली, चेरेप्टेरीफिली, अगला है एनिमोफिली, अगला है ऑर्निथोफिली और माल्कोफिली। तो इसमें सही ऑप्शन जो होगा बच्चों ऑर्निथोफिली। क्यों कहते हैं बच्चों, क्योंकि हमने एक ब्रांच बताया था, आप लोगों को हम दे देंगे आपको, इसमें हम वीडियो बना देंगे एक दिन कि, कि कौन से ब्रांचेस हैं जिसके अंतर्गत हम किसका अध्ययन करते हैं। तो पॉलिनेशन जो बर्ड्स के द्वारा होता है बच्चों उसको हम क्या कहते हैं, ऑर्निथोफिली। अब बर्ड्स का अध्ययन जिस ब्रांच के अंतर्गत करते हैं बच्चों उसको हम क्या कहते हैं, ऑर्निथोलॉजी। कहीं रिमार्केबल है ये आप लिख लीजिए। Ornithology is the branch of the science which deals with the study of the birds, जिसमें बर्ड्स का अध्ययन किया जाता है बच्चों उसको हम क्या कहते हैं, ऑर्निथोलॉजी। और इसी ऑर्निथोलॉजी से रिलेटेड है बच्चों कि जो किसी पौधे का परागण होता है, अगर आ, आ, वो बर्ड्स के द्वारा परागण होता है तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, ऑर्निथोफिली कहते हैं। अगर बैट के द्वारा, चमगादड़ के द्वारा अगर होता है बच्चों परागण तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, उसको हम कहते हैं चेरेप्टिफिली। क्या कहते हैं बच्चों, चेरेप्टिफिली। अगर विंड के द्वारा परागण होता है बच्चों, हवा के द्वारा, तो उसको हम क्या कहते हैं, एनिमोफिली। अगर स्नेल्स के द्वारा, घोंघा के द्वारा अगर परागण होता है बच्चों तो उसको हम माल्कोफिली कहते हैं। ये किसके द्वारा होता है बच्चों, स्नेल्स के द्वारा होता है, जबकि ये विंड के द्वारा होता है और ये बैट के द्वारा होता है। जबकि अभी हमने बताया कि जो इसमें सही ऑप्शन है कि pollination by birds is known as the ornithophily. Bird के द्वारा जब किसी प्लांट का पॉलिनेशन होता है, परागण होता है बच्चों, तो उसको हम क्या कहते हैं, ऑर्निथोफिली कहते हैं। It is very very most important. आइए बच्चों हम देखते हैं question number one zero eight.
Tunica corpus theory was proposed by, tunica corpus theory किसने दिया, किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो इसमें ऑप्शन दिया गया बच्चों Schmidt, Hanstein, Muller and Morgan. तो सही ऑप्शन जो होगा बच्चों स्मिट, अर्थात स्मिट ने ट्यूनिका कार्पस थ्योरी दिया था। बच्चों इसको जब आप पढ़ेंगे प्लांट टिश्यू, तो प्लांट टिश्यू में आपको इसको अच्छे से पढ़ाया जाएगा। तो स्मिट ने कौन सा थ्योरी दिया था बच्चों? Tunica corpus theory. It is very very most important. आइए बच्चों हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 109 का। Which of the following is an auxin. इसमें से जो नाम दिया गया बच्चों वो ऑक्सीन का कौन सा नाम है, अर्थात ऑक्सीन को और किस नाम से हम जानते हैं। ऑप्शन दिया गया है एटीपी, दूसरा है पायरुविक एसिड, तीसरा इंडोल एसिटिक एसिड और चौथा है फा-, फास्फोग्लिसरिक एसिड। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों वो होगा option number three indole acetic acid, जिसे हम आई ए ए कहते हैं। तो indole acetic acid I A A किसका नाम है बच्चों? ऑक्सीन का नाम है। It is very very most important. अगला क्वेश्चन है बच्चों one zero, one one zero, glove is, sorry clove is, clove माने क्या होता है बच्चों, जो, उम, क्या कहते हैं लौंग, लौंग होता है। तो लौंग क्या है बच्चों? ड्राइड फ्लावर बर्ड, अगला है फ्लावर, तीसरा है फ्रूट और चौथा है सीड। तो जो लौंग होता है बच्चों ये क्या होता है? ड्राइड फ्लावर बर्ड, अर्थात जो फ्लावर होता है बच्चों उसकी जो कलिका होती है वही कली जब सूख जाती है तो उसी को हम क्या कहते हैं बच्चों? लौंग कहते हैं। जैसा कि बच्चे ऑप्शन में देखिए, ये बहुत, अ, फिगर में देखिए ये क्या है बच्चों, ये देखिए ये फ्लावर है, अर्थात फ्लावर का जो बड है और यही सूख के क्या बन जाता है बच्चों, ये लैंग क्लोव लौंग बन जाता है। क्लोव का, अ, जो फॉर्मेशन है तो क्लोव जो बनता है बच्चों वो किसकी वजह से होता है, अर्थात ये जो फ्लावर का बड होता है ड्राइड, जब वो ड्राइड हो जाता है सूख जाता है तो उसी से क्या बन जाता है बच्चों, क्लोव बन जाता है, जिसको हम लौंग कहते हैं। ठीक बच्चों, it is very very most important. आइए बच्चों हम बात करते हैं 111 की, अर्थात 111 क्वेश्चन का। In Cycas leaflets which of the following vascular bundle is found. Cycas के लीफलेट्स में किस प्रकार का वेस्कुलर बंडल, संवहन बंडल पाया जाता है? ऑप्शन दिया गया बच्चों एंडोर्च एंड एक्सॉर्च, दूसरा है मिजॉर्च, और तीसरा है इंडोर्च और चौथा है एक्सॉर्च। तो इसमें जिस, अ, कौन सा बंडल पाया जाता है बच्चों, तो साइकस के लीफलेट्स में जो वेस्कुलर बंडल पाया जाता है बच्चों, ये ऑप्शन नंबर 3 सही है, इंडार्च। थोड़ा इसको हम बड़ा करके देखें बच्चों, ये देखिए अगर बच्चों प्रोटोजाइलम पीथ की तरफ हो, सेंट्रल की तरफ हो, अगर प्रोटोजाइलम सेंट्रल की तरफ हो, सेंटर की तरफ, पीथ, पीथ की तरफ हो और मेटाजाइलम बाहर की ओर हो, तो इसको हम क्या कहते हैं बच्चों, इंडार्च कहते हैं। अर्थात ये जो वेस्कुलर बंडल होता हो, होता है उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, इंडार्च कहते हैं। और जस्ट इसी का अपोजिट अगर प्रोटोजाइलम पीथ के बाहर अर्थात वो बाहर साइड में हो और मेटाजाइलम अंदर की ओर हो, पीथ के साइड में हो, तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, उसको हम एक्सॉर्च कहते हैं। ठीक बच्चों, अगर प्रोटोजाइलम पीथ के बाहर अर्थात आउटसाइड में होता है, मेटाजाइलम पीथ के तरफ सेंट्रल की तरफ होता है बच्चों, तो उसको हम क्या कहते हैं, एक्सआर्च कहते हैं। और जब प्रोटोजाइलम पीथ की तरफ हो और मेटाजाइलम बाहर की ओर हो तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, इंडार्च कहते हैं। तो जो, अ, लिफलेट्स होते हैं साइकस के, तो साइकस के लिफलेट्स में किस प्रकार का, अ, वेस्कुलर बंडल देखने को मिलता है बच्चों, इंडार्च का। अर्थात इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा बच्चों, ऑप्शन नंबर 3 सही होगा। It is very very most important, option number 3 सही होगा। ठीक बच्चों, कि साइकस के लिफलेट्स प्रकार का वेस्कुलर बंडल पाया जाता है।
तो इसमें इंडार्च वैस्कुलर बंडल पाया जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें प्रोटोजाइलम पीथ की तरफ होता है, अंदर की ओर होता है, जबकि मेटाजाइलम बाहर की तरफ होता है। It is very very most important. आप इसको बच्चों रिमार्क कर लेंगे, बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। आइए बच्चों बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 112 का, अर्थात 112। Peptide bond are present between, peptide bond किनके किनके बीच में पाया जाता है? ऑप्शन दिया गया बच्चों अमीनो एसिड, दूसरा है न्यूक्लिक एसिड, तीसरा है ऑर्गेनिक एसिड और चौथा है एसिटिक एसिड। तो इसमें सही ऑप्शन जो होगा बच्चों अमीनो एसिड्स। जो पॉली अमीनो एसिड्स बनते हैं बच्चों, अमीनो एसिड्स बहुत सारे अमीनो एसिड्स जो एक साथ जुड़ते चले जाते हैं, अर्थात बहुत सारे एक साथ लिंक में जुड़कर पॉली अमीनो एसिड्स बनाते हैं बच्चों, अर्थात अमीनो एसिड्स का पॉलीमर जो बनता है बच्चों वो किस बॉन्ड के द्वारा जुड़ा होता है, तो उसको हम कौन सा बॉन्ड कहते हैं बच्चों? उसको हम अमीनो अमीनो एसिड अर्थात पेप्टिक बॉन्ड के द्वारा क्या बनते हैं बच्चों? अमीनो एसिड्स के द्वारा। तो ये जो कह रहा है कि दो अमीनो एसिड्स के बीच में जो पेप्टिक बॉन्ड पाया जाता है बच्चों, वो दो अमीनो एसिड, अर्थात ये जो देख रहे हैं कि ये फर्स्ट अमीनो एसिड है, ये सेकंड अमीनो एसिड्स, और इन दोनों अमीनो एसिड्स को जोड़ने के लिए जो बॉन्ड है बच्चों, इस बॉन्ड को ये देखिए येलो कलर में दिखाई दिया है, इसको हम क्या कहते हैं बच्चों? पेप्टिक बॉन्ड कहते हैं। जैसे बच्चों अगर हम एग्जाम्पल्स दें तो जिस प्रकार से इमारत जो हम लोगों का मकान बनता है, घर बनता है बच्चों, तो वो ब्रिक्स से बनता है। Brick as like amino acids, जिस प्रकार से अमीनो एसिड्स होते हैं उसी प्रकार से ईंट, अर्थात जिस प्रकार से बहुत सारे ईंट जुड़कर एक मकान बनता है उसी प्रकार से बहुत सारे अमीनो एसिड्स मिलकर बच्चों प्रोटीन का निर्माण करते हैं। और इस प्रोटीन से जैसे जैसे ईंटों से जुड़कर एक इमारत घर बनता है, उसी प्रकार से बहुत सारे अमीनो एसिड्स जुड़कर प्रोटीन बनाते हैं, उस प्रोटीन से हमारी बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन होता है। ठीक बच्चों, तो ठीक उसी प्रकार से जैसे दो ईंटों को जोड़ने के लिए सीमेंट होता है बच्चों, सीमेंट और बालू से जुड़ता है, ठीक उसी प्रकार से ये जो दो अमीनो एसिड्स हैं बच्चों, ये किससे जुड़ते हैं? पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़ते हैं। तो पेप्टाइड बॉन्ड्स एक सीमेंटिक पार्ट होता है बच्चों, जोड़ने का काम करता है। ठीक बच्चों, तो दो अमीनो एसिड्स को जोड़ने का जो कार्य करता है, जो बॉन्ड बनता है, उस बॉन्ड को हम क्या कहते हैं बच्चों? उस बॉन्ड को हम पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं। तो इस प्रकार से बहुत सारे जो पॉली अमीनो एसिड्स, जो पॉलीमर ऑफ अमीनो एसिड्स बनते हैं बच्चों, वो किस बॉन्ड के द्वारा जुड़े होते हैं? वो पेप्टाइड बॉन्ड्स के द्वारा जुड़े होते हैं। It is very very most important. इसमें ऑप्शन कौन सही होगा बच्चों? ऑप्शन नंबर वन। क्वेश्चन पूछा गया peptide bond are present between, peptide bond किनके बीच में पाया जाता है? तो अमीनो एसिड्स के बीच में जो बॉन्ड बनता है उसी को हम क्या कहते हैं बच्चों? पेप्टाइड बॉन्ड कहते हैं। आइए बच्चों और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 113। Cystolith is deposit of, cystolith किसका डिपॉजिट होता है, अर्थात कौन सा मिश्रण इसमें पाया जाता है जो सिस्टोलिथ का निर्माण करता है? ऑप्शन है बच्चों कैल्शियम ऑक्सलेट, दूसरा है स्टार्च, तीसरा है कैल्शियम कार्बोनेट और चौथा है सिलिका। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों वो ऑप्शन नंबर थ्री सही है, कैल्शियम कार्बोनेट। तो कैल्शियम कार्बोनेट का जो डिपोजिशन होता है, जो जमाव होता है बच्चों, उसी को हम सिस्टोलिथ कहते हैं। It is very very most important. आइए बच्चों हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 114 का। When pollen tube enters the ovum through the micropyle, it is known as very very most important question बच्चों कि जब pollen tube micropyle की तरफ से इंटर करता है तो उसको हम क्या कहते हैं? जब pollen tube कहाँ से इंटर करे बच्चों? माइक्रोपाइल की तरफ से इंटर करता है तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों? उसको हम क्या कहते हैं बच्चों? उसको हम पोरोगैमी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? Porogamy. It is very very most, option number three सही है। ठीक बच्चों, कि जब पॉलन ट्यूब माइक्रोपाइल की तरफ से इंटर करता है तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों? उसको हम पोरोगैमी कहते हैं। जैसा कि देखिए बच्चों, ये देख रहे हैं आप, ये अभी मैंने जो क्वेश्चन 113 बताया, ये देखिए ये कैल्शियम कार्बोनेट का जमा होता है जिसको हम क्या कहते हैं बच्चों? सिस्टोलिथ कहते हैं। ये क्रिस्टल जैसी संरचना बनाता है। ठीक है बच्चों, it is very very most important. अगर देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर 114 को हम फिगर के माध्यम से देखते हैं, ये देखिए यहाँ देखिए ये, ये दिखाया गया है कि हम पोरोगैमी किसे कहते हैं कि जब पॉलन ट्यूब ये कहाँ से इंटर कर रहा है बच्चों, देखिए ये, ये माइक्रोपाइल की तरफ से इंटर कर रहा है। तो जब माइक्रोपाइल की तरफ से पॉलन ट्यूब इंटर करता है तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों? पोरोगैमी कहते हैं। It is very very most important. तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर थ्री सही है। ठीक बच्चों, आइए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 115। Sulphur containing amino acids is, sulphur containing amino acids कौन कौन से होते हैं? इसमें ऑप्शन दिया गया बच्चों ग्लाइसिन, वेलिन, और तीसरा है मेथियोनिन, चौथा है ट्रिप्टोफान, ट्रिप्टोफान। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों वो मेथियोनिन होता है। कौन होता है बच्चों? मेथियोनिन। ये बच्चों जीन एक्सप्रेशन में जब आप पढ़ेंगे तो इसमें बताया गया जो कोड बनता है बच्चों, जो जेनेटिक कोड हमने पढ़ाया था पीछे पिछले वीडियोस में बच्चों ये इसका जिक्र आया हुआ है। तो जो मेथियोनिन होता है बच्चों, आप जेनेटिक कोड में आप देखेंगे तो मेथियोनिन को हम किससे डिनोट करते हैं बच्चों? ए यू जी से। तो ए यू जी होता है जो, वो क्या होता है बच्चों? स्टार्ट कोडान के रूप में जाना जाता है। ये बहुत रिमार्केबल है बच्चों, आप इसको लिख लेंगे। तो ये जो सल्फर कंटेनिंग एमिनो एसिड के रूप में यहाँ जो ऑप्शन सही है बच्चों ये मेथियोनिन है। और मेथियोनिन क्या होता है बच्चों, जीन रेगुलेशन में जब आप पढ़ेंगे, जो कोडान हम लोग पढ़े थे, तो ये क्या होता है बच्चों, जो आरएनए के टेम्पलेट पर, जो एमआरएनए के टेम्पलेट जो प्रोटीन का संश्लेषण होता है बच्चों, जिसको हम ट्रांसलेशन कहते हैं, तो ट्रांसलेशन की प्रक्रिया को स्टार्ट कौन कराता है बच्चों? मेथियोनिन, जिसको हम ए यू जी से कोड करते हैं। और ये जो होता है बच्चों, मेथियोनिन जो होता है बच्चों, ये क्या होता है? स्टार्ट कोडान के रूप में जाना जाता है, जो ट्रांसलेशन की प्रक्रिया को स्टार्ट करता है। अर्थात प्रोटीन बनने की प्रक्रिया को स्टार्ट कौन करता है बच्चों? मेथियोनिन। और इसको किस प्रकार से कोड किया जाता है? ए यू जी से। ठीक बच्चों, तो ये एक प्रकार का सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड्स होता है। और कौन सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड्स होते हैं बच्चों, आप इसमें देखिए, आप क्योंकि बच्चों ये बार बार क्या करते हैं, ये पूछा जाता है हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में, इसी में से कोई ना कोई एक पूछा जाता है। ठीक बच्चों, अल्टरनेट करके आता रहता है, कभी मेथियोनिन पूछ लेगा, कभी होमोसिस्टीन पूछ लेगा, कभी सिस्टीन, कभी टॉरिन। तो ये क्या होता है बच्चों, ये बिल्कुल अल्टरनेट करके आता रहता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको रिमार्क करके लिख लेंगे। तो मेथियोनिन जिसको हम ए यू जी कहते हैं, अर्थात जो स्टार्ट कोडान के रूप में जानता है, जाना जाता है, इसमें सल्फर पाया जाता है। जैसे कि देखिए बच्चों यहाँ सल्फर है। और दूसरा है होमोसिस्टीन, यहाँ भी आप देखेंगे सल्फर देखने को मिल रहा है, ये देखिए यहाँ। अगला है सिस्टीन, यहाँ भी देखिए आप सल्फर देखने को मिल रहा है। अगला है टॉरिन, यहाँ भी आपको सल्फर देखने को मिल रहा है। तो ये जो अमीनो एसिड्स हैं बच्चों, इन अमीनो एसिड्स में सल, सल्फर पाया जाता है। तो ये ऐसे अमीनो एसिड्स हैं विच कंटेन्स सल्फर। ठीक बच्चों, तो सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड्स कौन से बच्चों, इसमें जो ऑप्शन सही है ये मेथियोनिन सही है, which is a type of the start codon, जिसको हम ए यू जी से कोड करते हैं। ठीक बच्चों, it is very very most important.
वुड इज़ लकड़ी होता है, जो लकड़ी होता है बच्चों ये क्या होता है? ऑप्शन दिया गया सेकेंडरी जाइलम, दूसरा है सेकेंडरी फ्लोएम, तीसरा है प्राइमरी जाइलम और चौथा है प्राइमरी फ्लोएम। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों वो होगा सेकेंडरी जाइलम। तो ये प्लांट टिश्यू में जब आप पढ़ेंगे बच्चों उसमें भी ये जो होता है बच्चों ये सेकेंडरी ग्रोथ से रिलेटेड है, अर्थात ऐसे प्लांट जिसमें सेकेंडरी ग्रोथ देखने को मिलता है उसी में सेकेंडरी जाइलम पाया जाता है और उसी को हम वुड कहते हैं। तो जो लकड़ियाँ होती है बच्चों उसमें क्या देखने को मिलता है? सेकेंडरी जाइलम का देखने को मिलता है। और ये सेकेंडरी जाइलम किससे रिलेटेड है बच्चों? सेकेंडरी ग्रोथ से। ठीक बच्चों, ऐसे ऐसे प्लांट जिसमें सेकेंडरी ग्रोथ देखने को मिलेगा उसी में सेकेंडरी जाइलम पाया जाता है। It is very very most important. आइए बच्चों हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 117, 117 क्वेश्चन और देखते हैं क्या है कुछ खास। The cell wall of gram, gram positive bacteria contains, gram positive bacteria के सेल वॉल में क्या पाया जाता है? ऑप्शन दिया गया बच्चों कार्बोहाइड्रेट्स, दूसरा है अमीनो एसिड्स, तीसरा है स्टार्च, चौथा है टिकोइक एसिड। तो सही ऑप्शन होगा बच्चों टिकोइक एसिड। तो जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं बच्चों उनके जो सेल वॉल होते हैं उनके सेल वॉल में क्या देखने को मिलता है बच्चों? टिकोइक एसिड। ठीक बच्चों, आ, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। ये भी जान लीजिए कि ये मोनेरा में जो बैक्टीरिया रखे हैं, किंगडम मोनेरा में जो बैक्टीरिया है बच्चों उनके ऊपर भी सेल वॉल पाया जाता है। क्या पाया जाता है बच्चों? सेल वॉल पाया जाता है। जो आ, आ, ये क्या करते हैं, पहले इसको किस किसमें रखा गया था बच्चों? प्लांटी किंगडम किंगडम में ही रखा गया था। क्यों? Due to the presence of the cell wall. Cell wall की उपस्थिति के कारण इनको प्लांटी किंगडम में रखा गया था। ठीक बच्चों, तो ये बहुत रिमार्केबल है। तो इनका जो जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं बच्चों उनका सेल वॉल किसका बना होता है? टिकोइक एसिड का। तो इसमें ऑप्शन नंबर फोर सही है। It is very very most important. आइए बच्चों हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठारह के। Precursors for fatty acid synthesis. Fatty acid synthesis के लिए जो प्रिकर्सर्स होता है बच्चों उसको हम क्या कहते हैं? ऑप्शन है पहला ग्लाइकोजन, दूसरा है एसिटिल कोएंजाइम ए, तीसरा है साइट्रिक एसिड और चौथा है ग्लिसरॉल। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों वो क्या होगा? एसिटिल कोएंजाइम ए। तो acetyl coenzyme A responsible for the synthesis of the fatty acids. तो फैटी एसिड्स का जो निर्माण होता है बच्चों वो किसके द्वारा होता है? एसिटिल कोएंजाइम ए के द्वारा होता है। तो it is the precursors of the fatty acid synthesis. It is very very most important. इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा बच्चों? ऑप्शन नंबर टू सही होगा। आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 119 की। Study of fungi is called. Fungi की स्टडी को वो कौन सा ब्रांच है बच्चों जिसके अंतर्गत हम फंगस का अध्ययन करते हैं? तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों ऑप्शन नंबर थ्री माइकोलॉजी। अर्थात फाइकोलॉजी के द्वारा फाइको फाइकोलॉजी में हम बच्चों एल्गी का अध्ययन करते हैं, जबकि माइकोलॉजी में हम किसका अध्ययन करते हैं बच्चों? फंजाई का अध्ययन करते हैं, अर्थात कवक का अध्ययन करते हैं। तो वो कौन सा ब्रांच है जिसके अंतर्गत हम कवक का अध्ययन करते हैं तो उसको क्या कहते हैं बच्चों? माइकोलॉजी। और जिसके अंतर्गत हम एल्गी का अध्ययन करते हैं उसको हम क्या कहते हैं बच्चों? Phycology. It is very very most important. आइए बच्चों हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 120। Sudden inheritable genetic change is, अर्थात अचानक उत्पन्न हुई वांशिक परिवर्तन, अनुवांशिक परिवर्तन को हम क्या कहते हैं? अचानक अगर हमारे अनुवांशिक परिवर्तन होते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों? ऑप्शन दिया गया है इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, दूसरा है म्यूटेशन, तीसरा है इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड ट्रेट्स और चौथा है नेचुरल सिलेक्शन। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों वो म्यूटेशन होगा। अर्थात हमारे अनुवांशिक में, अनुवांशिक ट्रेट्स में, लक्षण में अगर अचानक कोई परिवर्तन आ जाए, अर्थात स्पॉन्टेनियसली अगर कोई तुरंत का कोई परिवर्तन होता है बच्चों, जो अपनी मार्फोलॉजिकली को, मार्फोलॉजी को चेंज करता रहता है, तो ये क्यों होता है बच्चों? ड्यू टू द म्यूटेशन, अर्थात ये उत्परिवर्तन है। और उत्परिवर्तन किसने दिया था बच्चों? ह्यूगो डी व्रीज ने। आप इसको रिमार्क कर लेंगे। तो उत्परिवर्तन किसने दिया? ह्यूगो डी व्रीज ने। और हमारे जेनेटिक ट्रेट्स में अनुवांशिक परिवर्तन अगर देखने को मिलता है तो वो किसकी वजह से बच्चों? म्यूटेशन की वजह से। ठीक बच्चों, it is very very most important. आइए बच्चों हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 121 का। Tomato fruits is, tomato fruit होता है क्या? तो इसमें ऑप्शन दिया गया पोम, दूसरा है बेरी, तीसरा है ड्रूप और चौथा है पेपो। तो सही ऑप्शन होगा बच्चों बेरी। अभी देखिए जो हम क्लासिफिकेशन में दिए हुए हैं फ्रूट्स का जो क्लासिफिकेशन है वो किस प्रकार से क्लासीफाई किया गया है। तो फ्रूट्स को हम बेसिकली तीन भागों में बांटते हैं बच्चों, सिंपल फ्रूट्स, एग्रीगेट फ्रूट्स और मल्टीपल फ्रूट्स। जिसमें से एग्रीगेट फ्रूट्स के रूप में बच्चों हम ड्रूप को देखते हैं, जैसा कि ऑप्शन नंबर थ्री में देखेंगे ड्रूप होता है। तो ये, ये जो ड्रूप होता है वो किस प्रकार से होता है बच्चों? ये एग्रीगेट फ्रूट्स होता है। ठीक बच्चों, और जितने हैं जैसे बेरी हो गया, पोम हो गया, पेपो हो गया, तो ये सब क्या होते हैं बच्चों? ये फ्लेसी फ्रूट्स कहे जाते हैं, जिनमें जूस निकलने के बाद कुछ फ्लेश देखने को मिलते हैं, तो ये सब फ्लेसी फ्रूट्स के रूप में पाए जाते हैं। जैसा कि देखिए बच्चों ये बेरी हो गया, ठीक बच्चों, अब पेपो हो गया, पोम हो गया, तो ये सब जितने भी हैं ये फ्लेसी फ्रूट्स के रूप में जाने जाते हैं। क्वेश्चन यहाँ पूछा गया है कि टोमेटो फ्रूट किस प्रकार का फ्रूट्स होता है, तो टोमेटो फ्रूट्स एक प्रकार का बेरी फ्रूट्स होता है। कैसा फ्रूट्स होता है बच्चों? बेरी फ्रूट्स होता है। It is very very most important. आइए बच्चों हम बात करते हैं question number 122। It is very very most important question बच्चों, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में पूछा जाता है ये, और ये भी अल्टरनेट करके पूछा जाता है। ये चारों ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। क्वेश्चन पूछा जा रहा है which one is used as bio fertilizer, इसमें से कौन बायो फर्टिलाइजर्स के रूप में यूज किया जाता है। तो हम आपको एक फैक्ट बता दें बच्चों कि जितने भी साइनोबैक्टीरियाज हैं, तो कौन, एलोसिरा, एनाबीना, नास्टाक, तो एलोसिरा, नास्टाक, एनाबीना ये क्या है बच्चों? एक प्रकार के साइनोबैक्टीरिया होते हैं, ये ब्लू ग्रीन एल्गी हैं बच्चों, और ये बायो फर्टिलाइजर्स के रूप में यूज किए जाते हैं। कैसे बच्चों? क्योंकि ये जो एल्गी होते हैं ये हमारे ये पैडी क्रॉप्स होते हैं, हमारे धान के फसलों में बच्चों इनको लगा दिया जाता है। तो ये क्या होते हैं, जब पानी हम लोग डालते हैं तो पानी के ऊपर ये अपना कॉलोनी बना कर रहते हैं, बहुत सारे कॉलोनी बना के ये तैरते रहते हैं। और इनका नेचर जो होता है बच्चों, इनमें एक बहुत स्पेशल आर्गन्स पाया जाता है, जैसा कि आप ये देखिए, तो सॉरी ये देखिए हम इनलार्ज करके बता रहे हैं, ये देखिए इनमें हेट्रोसिस्ट पाया जाता है। तो जो हेट्रोसिस्ट और एक इनमें दो सेल होता है बच्चों, मतलब होता है एक ही सेल लेकिन एक सेल आपको डिफरेंट दिखेगा। हेट्रोसिस्ट पाया जाता है और दूसरा है वेजिटेटिव सेल होता है बच्चों। तो जो वेजिटेटिव सेल होता है बच्चों, इनका ये रिप्रोडक्शन में काम आता है, लेकिन जो इनका हेट्रोसिस्ट होता है बच्चों, ये क्या करता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये हमारे जो फ्री स्टेट में, जो हमारे इन्वायरमेंट में फ्री स्टेट में नाइट्रोजन पाए जाते हैं बच्चों, इनको ये खींच लेते हैं और इनको खींच कर क्या करते हैं बच्चों, अपने अर्थात हेट्रोसिस्ट के द्वारा इसको क्या करते हैं, नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं। और फिर बच्चों ये पानी में तैरते रहते हैं, कुछ समय बाद पानी को सुखा दिया जाए, पानी सूख जाता है बच्चों, तो ये डेड हो जाते हैं। डेड होने के बाद ये सड़ जाते हैं और सड़ के हमारे मिट्टी में मिल जाते हैं। इस प्रकार से हमारे पौधों को क्या होता है बच्चों, जब ये सड़ जाते हैं तो ये हमारे पौधों को नाइट्रोजन सीधे इनसे मिल जाता है। ठीक बच्चों, तो सबसे पहले ये क्या करते हैं कि एटमॉस्फेयर से फ्री स्टेट में नाइट्रोजन को अपने पास फिक्स करते हैं due to the With the help of the heterocyst. Heterocyst उसको क्या करता है बच्चों, नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है। और जैसे ये पानी सूख जाता है तो ये क्या हो जाएंगे बच्चों, सड़ जाएंगे, डेड कर जाएंगे, और डेड करने के बाद मिट्टी में मिल जाते हैं। इस प्रकार से मिट्टी को नाइट्रोजन क्या होता है, मिल जाता है। तो ये बहुत ही अच्छे क्या होते हैं बच्चों, बायो फर्टिलाइजर्स के रूप में यूज किए जाते हैं। हमारे जो किसान मित्र हैं बच्चों, सबसे ज़्यादा बायो फर्टिलाइजर्स के रूप में अब जो सियानोबैक्टीरिया है, ब्लू ग्रीन एल्गी का यूज करते हैं। आप देखेंगे बच्चों जो हमारे पैडी क्रॉप्स होते हैं उसमें बहुत सारे ब्लू ग्रीन एल्गी, नास्टाक, एनाबीना और एलोसिरा आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसमें जो क्वेश्चन पूछा गया है बच्चों, which one of the following is the bio fertilizers, तो बायो फर्टिलाइजर्स के रूप में जो यूज किया जाता है बच्चों वो क्या है, एलोसिरा है। तो बायो फर्टिलाइजर्स के रूप में कभी कभी एलोसिरा का नाम आता है, कभी कभी एनाबीना का नाम आता है, कभी कभी नास्टाक का नाम आता है बच्चों। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इन सबको रट लेंगे, ठीक बच्चों। तो ये क्या करते हैं बच्चों, सीधे हमारे, और ये ये यहाँ देखिए बच्चों, ये क्या करते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व को क्या करते हैं ये बच्चों, रिलीज करते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं बच्चों, अर्थात ये नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं, साथ ही साथ ये नाइट्रोजन हमारे पौधों को वो दे देते हैं, ठीक बच्चों, in the form of the nitrates के रूप में। और ये और एक इनका इंपॉर्टेंट रोल एक और होता है बच्चों, ये विटामिन बी ट्वेल्व को भी रिलीज करते हैं। It is very very most important, ठीक बच्चों। तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर वन सही होगा, ठीक बच्चों। तो Aulosira is responsible for the bio fertilizers, ठीक बच्चों, it is very very most important. आइए बच्चों हम बात करते हैं question number 123, which of the following is known as known to produce toxins. इसमें से कौन टॉक्सिन्स होता है जो जहर प्रोड्यूस करता है? तो ऑप्शन है बच्चों, पहला है माइक्रोसिस्टिस, दूसरा है पहला है बच्चों माइक्रोसिस्टिस, दूसरा है माइक्रोसिस्टिस, तीसरा है न्यूरो न्यूरोसिस्टिस और चौथा है सिलेंड्रोसिस्टिस। तो जो सही ऑप्शन होगा बच्चों ये option number two, that is the Microcystis. तो ये माइक्रोसिस्टिस क्या है बच्चों, Microcystis also type of the cyanobacteria. ये भी क्या है बच्चों, एक प्रकार का मोनेरा होता है। जितने भी सियानोबैक्टीरिया हैं बच्चों ये किंगडम मोनेरा में रखे गए हैं, जो क्या होते हैं, यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं। कैसे होते हैं बच्चों, एक कोशिकी होते हैं और इनमें न्यूक्लियस इंसिपिएंट देखने को मिलता है। तो ये जो है बच्चों, ये मोनोसिस्ट जो माइक्रोसिस्टिस है बच्चों, it is also type of the cyanobacteria which is the harmful algal bloom. ये क्या बच्चों, एक एल्गल ब्लूम बना लेता है, अर्थात ये इसका कॉलोनी इतना ज़्यादा स्ट्रांग होता है बच्चों कि ये पूरे पानी के सरफेस पर ब्लैक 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 फैल जाते हैं। ये ब्लैक कलर के होते हैं बच्चों, ये जो इतना स्ट्रांग कॉलोनी बनाते हैं कि ये पूरे पानी के सरफेस पर फैल जाते हैं। इस प्रकार से वाटर ब्लूम बना लेते हैं बच्चों। एल्गल वाटर ब्लूम बहुत हार्मफुल होता है, अर्थात जब ये पानी को पूरे चारों तरफ से कवर्ड कर लेंगे बच्चों तो किसी प्रकार का ऑक्सीजन पेनेट्रेट करके पानी के अंदर नहीं जा पाएगा और जितने भी ऑर्गेनिज्म उसमें, चाहे वो छोटे माइक्रोब्स हों या तो फिर उसमें छोटी मछलियाँ हों, वो सब क्या होते हैं बच्चों, डेड कर जाते हैं, मर जाते हैं। क्यों? Due to the deficiency of oxygen. साथ ही साथ ये बहुत विषैला टॉक्सिन्स भी रिलीज करते हैं बच्चों। तो जैसा कि आप देखेंगे Microcystis is a genus of the fresh water cyanobacteria which includes the harmful algal bloom Microcystis aeruginosa. तो ये जो होता है बच्चों, ये जो माइक्रोसिस्टिस है यहाँ देखिए तो माइक्रोसिस्टिस और ऑर्गिनोसा ये जो होता है बच्चों ये स्पीसीज है। ये देखिए ये बहुत वाटर ब्लूमिंग कर लेता है, बहुत स्ट्रॉन्ग एल्गल वाटर ब्लूमिंग करता है, पूरे पानी को कवर्ड कर लेता है, जिसकी वजह से इसमें क्या होता है बच्चों एक टॉक्सिन देखिए कहा गया है the cyanobacteria can produce neurotoxins and hepatotoxin, अर्थात ये न्यूरोटॉक्सिन और हिपेटोटॉक्सिन नाम का जो है एक विष अर्थात पॉइजन क्या करता है बच्चों रिलीज करता है, जिसकी वजह से जो ह्यूमन हेल्थ के लिए या और ऑर्गेनिज्म के लिए बहुत हार्मफुल होता है। तो इसमें क्या होता है बच्चों, जो न्यूरोटॉक्सिन या हिपेटोटॉक्सिन्स के रूप में जो निकलता है उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, माइक्रोसिस्टिन्स या सियानोपेप्टोलिन कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, सियानोपेप्टोलिन कहते हैं या माइक्रोसिस्टिन कहते हैं। It is a type of the toxins, ये एक प्रकार का विषैला पदार्थ है जो कहाँ से निकलता है बच्चों, ये माइक्रोसिस्टिस से निकलता है। माइक्रोसिस्टिस क्या होता है बच्चों, हार्मफुल एल्गल ब्लूम को बनाता है, जिसकी वजह से हमारे मैनकाइंड के लिए एज वेल एज द और किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए बहुत हार्मफुल होता है। It is very very most important. आइए बच्चों हम बात करते हैं, जैसे कि बच्चों आप ये देखिए यहाँ फिगर दिखाया गया है माइक्रोसिस्टिस के विषय में। तो इसके चारों तरफ क्या होता है बच्चों, एपिफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करने के लिए देखिए इसमें क्लेमाइडोमोनास और या फिर ये स्यूडोमोनास क्या होता है, सॉरी स्यूडो एनाबीना, ये सब क्या करते हैं बच्चों, इसके चारों तरफ क्या करते हैं, इनके ऊपर आश्रित हो जाते हैं। इस प्रकार के इसमें एपिफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन देखने को मिलता है कि जो माइक्रोसिस्टिस है इसके ऊपर कुछ छोटे छोटे और भी जो सियानोबैक्टीरिया है इनके ऊपर आश्रित हो जाते हैं, अपना जीवन निर्वहन करने लगते हैं। कौन है बच्चों, cyano Anabaena, sorry pseudo Anabaena and Chlamydomonas. तो ये सब क्या करते हैं बच्चों, एपिफाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन करते हैं। किससे किससे करते हैं बच्चों, माइक्रोसिस्टिस से। It is very very most important. आइए हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 124 का। The element found in chlorophyll A, sorry chlorophyll में जो एलिमेंट पाया जाता है बच्चों उसको हम क्या कहते हैं। ऑप्शन दिया गया है यफी लोहा, मैग्नीज, क्या कहते हैं मैग्नीशियम एंड एमओ। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा। जिस प्रकार से बच्चों हम लोगों में हीमोग्लोबिन पाया जाता है तो हम लोगों को हीमोग्लोबिन का जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट होता है बच्चों उसको हम क्या कहते हैं, जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट हीमोग्लोबिन, हमारे ब्लड का जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट है उसको हम हीमोग्लोबिन कहते हैं। और उस हीमोग्लोबिन जो एलिमेंट पाया जाता है बच्चों उसको हम क्या कहते हैं, लोहा कहते हैं। जबकि क्लोरोफिल में जो पिगमेंट पाया जाता है उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, मैग्नीशियम कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों, magnesium. It is very very most important. तो एज लाइक जिस प्रकार से हम लोगों में फोटोसिंथेटिक पिगमेंट हीमोग्लोबिन होता है उसी प्रकार से प्लांट में फोटोसिंथेटिक पिगमेंट क्या होता है बच्चों, इनमें सॉरी जिस प्रकार से एनिमल्स में जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट होता है वो क्या होता है बच्चों, हीमोग्लोबिन। उसी प्रकार से प्लांट में जो पिगमेंट होता है बच्चों उसको हम क्लोरोफिल कहते हैं। तो क्लोरोफिल में जो एलिमेंट पाया जाता है उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, उसको हम मैग्नीशियम कहते हैं।
आइए बच्चों हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 125। तो देखते हैं इसमें क्या है कुछ खास। गोल्डन राइस कंटेन्स, तो गोल्डन राइस में क्या पाया जाता है? तो गोल्डन राइस में जो पाया जाता है बच्चों वो क्या है? ऑप्शन दिया गया कैरोटीन, दूसरा है फाइलोबिलिन्स, तीसरा है फाइकोबिलिन्स, तीसरा है विटामिन सी, चौथा है विटामिन डी। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों वो ऑप्शन नंबर वन सही होगा, कैरोटीन। तो जो कैरोटीन होता है बच्चों ये क्या होता है? गोल्डन राइस से प्राप्त होता है और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है बच्चों जो हमारे लिए क्या करता है, विटामिन ए का सिंथेसाइजेशन का, अर्थात विटामिन ए जो पाया जाता है बच्चों वो किसमें होता है? कैरोटीन में होता है। तो कैरोटीन जिससे प्राप्त किया जाता है वो क्या होता है बच्चों? वो होता है गोल्डन राइस। आइए बच्चों हम देखते हैं इसमें। तो गोल्डन राइस क्या है बच्चों? एक प्रकार का राइस होता है, चावल होता है जिसको हम ओराइजा सैटिवा कहते हैं। और ये क्या होता है बच्चों? ये हमारे डाइटरी में विटामिन ए को देता है। क्या देता है? अर्थात विटामिन डी, विटामिन ए के रूप में जो हमको मिलता है वो बच्चों वो किससे मिलता है? कैरोटीन से मिलता है। तो ये जो प्राप्त किया गया बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट, आप इसको याद रखेंगे जेनेटिक इंजीनियरिंग के द्वारा। तो जो गोल्डन राइस से जो ये गोल्डन राइस है बच्चों ये किसके द्वारा तैयार किया गया है? ये गोल्डन राइस तैयार किया गया जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू। और क्यों? Due to the biosynthesis of the beta carotene. क्यों? क्योंकि बीटा कैरोटीन का संश्लेषण इसी से किया जाता है। गोल्डन राइस में क्या पाया जाता है बच्चों? बीटा कैरोटीन, और जो हमारे लिए विटामिन ए के रूप में, विटामिन ए के सोर्स के रूप में काम करता है। क्योंकि एक इसमें फैक्ट चीज़ है क्या, वो देखिए बच्चों यहाँ दिया गया है, a deficiency which, uh, a deficiency which each year is estimated to kill, uh, six lakh seventy thousand children under the age of the fifteen. अर्थात इसकी डिफिशियंसी से, विटामिन ए की डिफिशियंसी से प्रतिवर्ष करीब पाँच वर्ष की अवस्था था, पाँच वर्ष के अंदर ही बच्चों छः लाख सत्तर हज़ार बच्चों का क्या होता है बच्चों, मौत होता है। अर्थात हमारे पूरे भारतवर्ष में अगर हम, सॉरी, अगर हम पूरे विश्व में देखें बच्चों तो पूरे विश्व में लगभग छः लाख सत्तर हज़ार बच्चों का जो डेथ होता है बच्चों वो करीब करीब अंडर फाइव ईयर्स के अंदर, अर्थात पाँच वर्ष के अंदर ही हो जाता है। और due to the deficiency of the beta carotene, तो विटामिन बी ए की, सॉरी, विटामिन ए की कमी की वजह से बच्चों, बीटा कैरोटीन की कमी से प्रतिवर्ष पूरे विश्व में लगभग छः लाख सत्तर हज़ार बच्चों का मौत पाँच वर्ष की अवस्था के अंदर हो जाता है। और ये एस्टिमेट किया गया है बच्चों, and cause an additional five lakh causes of irreversible childhood blindness. लगभग पाँच लाख बच्चे जो हैं बच्चों प्रतिवर्ष क्या होते हैं, अर्थात वो अंधेपन का शिकार हो जाता है। अर्थात उनका जो दृष्टिहीनता है बच्चों, लगभग पाँच लाख बच्चों में दृष्टिहीनता देखने को मिलता है कब, प्रतिवर्ष। किसकी वजह से बच्चों? विटामिन ए की कमी से, बीटा बैरो, बीटा कैरोटीन की कमी की वजह से। तो इसीलिए बच्चों साइंटिस्ट का ध्यान गया और उन्होंने क्या किया, सबसे पहले गोल्डन राइस का निर्माण किया और उस गोल्डन राइस में जेनेटिक इंजीनियरिंग के थ्रू उन्होंने किसको प्रोड्यूस किया, बीटा कैरोटीन को। और beta carotene is the source of the vitamin A, और ये विटामिन ए का एक सोर्स होता है। ठीक बच्चों, तो it is all about the 25 questions which is very important for the competitive point of view. ये लगभग 25 क्वेश्चंस बच्चों हम लोगों ने डिस्कस कर लिया जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है सभी कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से, सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन से पूछे जाते हैं बच्चों, चाहे वो नीट हो, चाहे वो जिपमर हो, चाहे वो एम्स हो, चाहे बीएससी नर्सिंग हो, चाहे वो अदर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन हो, सब में करीब करीब यही क्वेश्चन आते हैं बच्चों। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आई होप आपको आज का वीडियोज़ बहुत अच्छा लगा होगा बच्चों। अगर बच्चों हमारे वीडियोज़ आपको पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों इस चैनल को लाइक कर, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने यार दोस्तों में इसको शेयर करें, जिससे उनकी भी तैयारी सुचारू रूप से चल सके। किसी प्रकार का कोई कमेंट, कमेंट हो, कोई सुझाव हो बच्चों, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, जिससे हम आपके समाधान कर सकें, कोई भी क्वेरीज हो बच्चों उसका प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। तो हम मिलते हैं बच्चों हम नेक्स्ट वीडियोज़ में दूसरे और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।